हेलो दोस्तों, कैसे हो? स्वागत है आपका अपने YouTube channel NVS academy पर। मैं नरेंद्र सिसोटिया आपकी सेवा में हाजिर हूं फिर से एक बेहतरीन सेशन लेकर। देखिए, अपन बात कर रहे थे साझेदारी के टॉपिक के बारे में, ठीक है। तो अपन ने साझेदारी से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं उनकी एक सीरीज बनाई थी। उसमें से उस सीरीज के दो प्रकार के क्वेश्चन अपन कर चुके थे। उसमें तीसरे प्रकार का क्वेश्चन है अनुपात वाली साझेदारी। तो देखिए, आज के सेशन को शुरू से अंत तक देखिएगा और अगर सेशन पसंद आए तो कृपया ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। देखिए, अनुपात वाली साझेदारी के बारे में मैं बात करूं तो इसमें क्या चीजें होंगी कि जो भी डाटा दिया जाएगा, सबसे पहले तो साझेदारी में तीन चीजें होती हैं। कौन कौन सी भाई? एक तो पूंजी, ठीक है, दूसरा जो होता है उसका समय और तीसरा होता है लाभ, ठीक है। इन तीनों चीजों की जो इकाइयां हैं, जैसे अगर मैं पूंजी की बात करूं तो रुपए के अंदर, समय की बात करूं तो वर्ष या माह के अंदर, ठीक है, और लाभ की बात करूं तो लाभ जो होगा वो रुपए के अंदर होगा, ठीक है। उन सभी तीनों जो राशियां हैं वो सारी की सारी अनुपात वाली साझेदारी के अंदर क्या होगा, उनकी इकाइयां उनके साथ में नहीं होंगी, इकाइयां साथ में नहीं होंगी। और अनुपात का मतलब होता है कि वह छोटी से छोटी संख्याएं तुलनात्मक अध्ययन करने के बाद में जो आगे विभाजित नहीं हो आपस के अंदर, ठीक है। तो ऐसे डाटा दिए जाएंगे जिनके द्वारा अपने को कभी तो लाभ का अनुपात पूछ लेगा, कभी तो समय का अनुपात पूछ लेगा, कभी तो लगाई गई पूंजी का अनुपात पूछ लेगा, ठीक है। अब बात करते हैं, देखिए इन प्रकार के क्वेश्चनों में मैं बात करूं तो देखिए मुख्यतया इन बातों पे ध्यान रखना है। कौन कौन से बात है? पहले तो प्रारंभिक पूंजी उसने लगाई, वो गुणा कितने समय के लिए लगाई, ठीक है, और वो जो होगी वो कुल पूंजी के बराबर होगी, और कुल पूंजी जो बनेगी उस एक साझेदार को उसके अनुपात में ही क्या मिलेगा, लाभ मिलेगा, ठीक है। तो कुल पूंजी की वजह से जो लाभ मिलेगा, इस रिलेशन को समझना है, या फिर मैं कह दूं कि पूंजी गुणा समय होगा वो लाभ के बराबर होगा। समझ रहे हैं आप कि भाई मिलने वाली जो लाभ की राशि है वो उस राशि के एवज में मिलेगी, ठीक है। अगर मैं अनुपातों की बात करूं तो देखिए पूंजी का अनुपात अनुपात गुणा समय का अनुपात बराबर होगा लाभ के अनुपात के बराबर।
ठीक है, अब इनमें से कोई दो चीज दे दी जाएंगी, जैसे आपको पूछ लिया जाएगा कि पूंजी का अनुपात ज्ञात करो, तो पूंजी का अनुपात कैसे ज्ञात करेंगे? जब मेरे पास में दो चीजें होंगी, क्या क्या, एक तो लाभ का अनुपात और दूसरा होगा समय का अनुपात। ठीक है, उसमें भाग दे देता हूं समय के अनुपात का, तो मेरे पास में जो निकलने वाला अनुपात जो सही रहेगा वो किसका रहेगा भाई, पूंजी का। बस ये कंसेप्ट ध्यान में रखना है, अपने क्वेश्चन आ रहे हैं वो सोल्व हो जाएंगे। अब क्वेश्चनों के बारे में अपन बात करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह जो कहता है वो कह रहा है ए चार सौ रुपए में एक व्यवसाय आरंभ करता है। ठीक है, ए ने व्यवसाय है जो आरंभ किया चार सौ रुपए लगा करता था, कुछ समय बाद बी दो सौ चालीस रुपए लगाकर व्यापार में शामिल हो जाता है। यदि वर्ष के अंत में कुल लाभ चार अनुपात एक के अनुपात में बांटा जाता है तो बताइए बी कितने महीने व्यापार में शामिल रहा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए देखिए कुल मिला के मैंने ये कहा था कि ए और बी की पूंजी, पहले तो प्रत्येक की पूंजी रख देते हैं, प्रत्येक की पूंजी रखेंगे तो ये तो चार सौ है, ये दो सौ चालीस रुपए है। ठीक है, डाटा बड़े भी हो सकते हैं छोटे भी हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद में देखिए समय की बात करूं तो समय मुझे जरूरत है, तो वर्ष के अंत में, वर्ष के अंत में बात कर रहा है तो ए ने प्रारंभ किया था तो वर्ष के अंत में कुल मिला के कितने माह होते हैं, बारह माह। इसके मुझे पता नहीं है कितने माह हैं। ठीक है, ये मुझे निकालना है। अब क्या कहता है कि लाभ जो है, लाभ किसके बराबर होगा, कुल पूंजी के। कुल पूंजी कैसे निकालेंगे, पूंजी गुणा समय को आपस में गुणा करके। ठीक है, तो जो लाभ होगा वो अनुपात दे रखा है लाभ का, वो कितना है भाई, चार अनुपात एक। ठीक है, तो कुल पूंजी जितनी मिलेगी उसी के एवज में चार लाभ मिलेगा। कुल पूंजी बी के लिए जितनी होगी उसी के एवज में एक अनुपात लाभ प्राप्त होगा। तो देखिए कुल पूंजी निकालेंगे तो यहां से कितने रुपए हो गए, अड़तालीस सौ रुपए। अगर कुल पूंजी अड़तालीस सौ रुपए होती है तो उसे लाभ मिलता है चार अनुपात का। तो हर एक अनुपात लाभ प्राप्त करने के लिए उसे कितने रुपए चाहिए भाई, उसे बारह सौ रुपए कुल पूंजी होना जरूरी है, जिससे कि उसे एक अनुपात लाभ प्राप्त हो सके। ठीक है, अब ये तो हुई ए की बात। अगर मैं बी की बात करूं तो बी को मिलने वाला जो लाभ है वो है एक अनुपात, तो यहां से और इस अनुपात का मान बराबर ही होगा, निश्चित संख्या में जाएंगे तो। तो चार अनुपात की वैल्यू अड़तालीस सौ है तो एक अनुपात की वैल्यू होगी बारह सौ। ठीक है, तो कुल पूंजी जो है बी की वो होगी बारह सौ रुपए। अब कुल पूंजी अगर मुझे पता है तो पूंजी गुणा समय बराबर ही कुल पूंजी होती है। ठीक है, तो मैं पूंजी का भाग दे देता हूं तो समय निकल के आ जाएगा। तो पूंजी का भाग दूंगा दो सौ चालीस का बारह सौ में तो समय निकल के आएगा। तो समय देखिए किस प्रकार से निकालेंगे।
समय जो होगा वो कुल पूंजी कितनी है? 1200, यानी कि ये इसी के एवज में लाभ मिलेगा। लाभ वाली जो पूंजी बनती है उसमें अगर मैं भाग दे दूं प्रारंभिक पूंजी का तो निकल के आएगा समय। तो जीरो से जीरो, चौबीस से कैंसिल करेंगे तो कितने माह है? पांच माह है। यानी कि जो बी है व्यापार में सिर्फ पांच महीने शामिल रहा, जिसकी वजह से उसे एक अनुपात लाभ प्राप्त हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। देखिए इनको अपन मैं, मैं अनुपातों के रूप में लेकर भी कर सकता हूं और सीधा देखिए अपन ने डाटा के रूप में लिया तो उस प्रकार से भी अपन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। ए सत्ताईस हजार, इसको सत्ताईस सौ कर लेना, ठीक है। ए सत्ताईस सौ रुपए लगाकर एक व्यापार प्रारंभ करता है। कुछ महीने बाद बी भी दो हजार पच्चीस रुपए लगाकर व्यापार में शामिल हो जाता है। वर्ष के अंत में लाभ दो अनुपात एक के अनुपात में बांटा जाता है, तो कितने महीने बाद बी व्यापार में शामिल हुआ? ठीक है, अब क्या होता है भाई, ए और बी दो लोग हैं, ये सत्ताईस सौ रुपए लगाता है और ये दो हजार पच्चीस रुपए लगाता है। ये तो हो गई प्रारंभिक पूंजी, ठीक है। इसको मैं समय से गुणा कर दूं तो वर्ष के अंत के बारे में बात कर रही कर रहा है, तो देखिए बी ने कहीं नहीं छोड़ी तो समय से मैं गुणा कर दूंगा। समय कितना है? बारह माह है। इसका समय कितना है मुझे नहीं पता, ठीक है, यही तो निकालना है। गुणा करेंगे तो देखिए क्या होगा, दो जीरो से दो जीरो, बारह को गुणा करेंगे सात से, बारह संते चौरासी, आठ बारह दूनी चौबीस और आठ बत्तीस, ठीक है। इसके बराबर जो लाभ होगा, यानी कि बत्तीस हजार चार सौ के बदले लाभ मिलने वाला जो है उसका अनुपात है दो, ठीक है, और इसको मिल रहा है एक। अब इस क्वेश्चन को हल करेंगे तो दो अनुपात कब मिल रहे हैं, जब कुल मिला के पूंजी बत्तीस हजार चार सौ हो रही है तब, ठीक है। तो मुझे चाहिए एक अनुपात की वैल्यू, एक अनुपात की वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई, सोलह हजार दो सौ रुपए, ठीक है। तो सोलह हजार दो सौ देखिए यहां एक अनुपात लाभ मिल रहा है, तो ये पूंजी जो बनी थी वो कितनी हो जाएगी, सोलह हजार दो सौ रुपए। समझ रहे हैं मेरी बात को? कितने महीने बाद काम में शामिल हुआ, तो देखिए कितने महीने तक रहा ये तो यहां से निकाल सकते हैं। तो कितने महीने तक रहा, कुल पूंजी हो गई सोलह हजार दो सौ, ठीक है, सोलह हजार दो सौ प्रारंभिक पूंजी लगाता है दो हजार पच्चीस, कैंसिल करेंगे तो देखिए कितनी बार कट जाएगा, आठ बार, ठीक है, आठ बार ये कटा। तो यहां देखिए बी कितने समय तक व्यापार में रहा, तब तो आंसर आ जाता आठ माह तक। अब कहता है कितने महीने बाद, कितने महीने बाद, एक वर्ष में बारह माह होते हैं, आठ माह तक वो लगा रहा, तो इसका मतलब कितने माह, माह बाद में शामिल हुआ, चार माह बाद, ठीक है। तो बी ने अपनी पूंजी चार माह बाद शामिल की, जिसकी वजह से उसे दो अनुपात एक के रूप में लाभ प्राप्त हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करता है।
ए एवं बी किसी व्यवसाय में पांच अनुपात छह के अनुपात में पूंजी लगाते हैं। आठवें महीने की समाप्ति पर ए अपनी पूंजी वापस ले लेता है। ठीक है, यदि वे पांच अनुपात नौ के अनुपात में मुनाफा कर, प्राप्त करते हैं तो बताइए बी ने कितने समय के लिए पूंजी लगाई। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को देखिए कैसे हल करेंगे। ए और बी दो लोग हैं, ये तो पूंजी लगाता है पांच रेशो में, ये छह रेशो में लगाता है। ये तो प्रारंभिक पूंजी की बात हो गई। ठीक है, अब जितनी भी राशि लगाई थी वो कितने महीने महीने तक लगाई थी तो वो समय यहां लिख देंगे। समय कितना है भाई, आठ। तो जो लाभ मिलेगा इन दोनों के गुणनफल के बराबर, यानी कि कितने के बराबर होगा, चालीस के बराबर। जब चालीस कुल मिला के रेशियो पूंजी का बनता है तो उसे लाभ मिलता है पांच रेशियो। ठीक है, तो हर एक रेशियो लाभ प्राप्त करने के लिए कितने चाहिएंगे, चार। ठीक है, सॉरी आठ। तो यहां देखिए बी को मिलने वाला लाभ है नौ अनुपात के अंदर, तो हर एक रेशियो प्राप्त करने के लिए उसे आठ अनुपात राशि चाहिए, तो आठ से गुणा कर देंगे तो कुल मिला के राशि कितनी हुई, ए की तो पूरी राशि चालीस बनी थी और बी की पूरी राशि बन गई बहत्तर। ठीक है, तो समय कितना हुआ भाई, पूंजी लगाता है छह, समय निकालना है तो बहत्तर में छह का भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा, या फिर मैं छह को किस संख्या से गुणा करूं कि बहत्तर बन जाए, तो ऐसी संख्या जो है छह को बहत्तर बना दे वो केवल और केवल कितनी है, बारह। ठीक है, तो बी कितने माह तक लगा रहा भाई, बी ने बारह माह तक अपनी पूंजी लगाई, जिसकी वजह से उसे लाभ मिलने वाला अनुपात कितना हो गया, नौ हो गया। तो पांच अनुपात नौ के अनुपात में देखिए पांच रेशियो लाभ कब प्राप्त होता है कि जब कुल पूंजी चालीस बन जाती है, तो नौ अनुपात रेशियो कब बनेगा, जब बी की कुल पूंजी बहत्तर हो जाएगी। और कुल पूंजी कैसे बनती है, प्रारंभिक पूंजी को अगर मैं समय से गुणा कर दूं तो वो कुल पूंजी के बराबर होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। ए बी एवं सी ने क्रमशः दो अनुपात तीन अनुपात पांच के अनुपात में पूंजी लगाकर व्यवसाय किया, प्रारंभ किया। व्यवसाय में साझेदारी की अवधि का अनुपात चार अनुपात पांच अनुपात छह है, किस अनुपात में उनका लाभ विभाजित होगा? तो देखिए तीन लोग हैं भाई, ए बी और सी। प्रारंभिक पूंजी थी दो अनुपात तीन अनुपात पांच के रूप में। ठीक है, ये तो प्रारंभिक पूंजी हो गई। अवधि यानी कि समय के बारे में बात करूं तो अनुपात बन रहा है चार अनुपात पांच अनुपात छह। ठीक है, तो जो लाभ प्राप्त होगा इनके दोनों के गुणनफल के अनुपात के रूप में प्राप्त होगा। तो गुणनफल कब देते हैं, चार को दो से गुणा करेंगे आठ, यानी कि जिसकी पूंजी ले रहे हैं उसी के समय के अनुपात को आपस में गुणा करके रख देंगे आठ। पांच को तीन से गुणा करेंगे पंद्रह, पांच को छह से गुणा करेंगे तो तीस। ठीक है, अब आगे ये संख्याएं कटती तो काट लेते, नहीं कट रही है तो लाभ का अनुपात यही बन जाएगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ए, बी तथा सी द्वारा लगाई गई पूंजी का अनुपात है दो अनुपात तीन अनुपात चार। ए, बी और सी, तो प्रारंभ में उन्होंने पूंजी लगाई दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में, ठीक है। अब कहता है लाभ प्राप्त हो रहा है, ये तो पूंजी का अनुपात हो गया, ये लाभ का अनुपात, ठीक है। लाभ का अनुपात कितना है, चार अनुपात पांच अनुपात छह। अब देखिए मुझे चाहिए समय का अनुपात, तो समय का अनुपात कैसे निकाल दूं मैं, लाभ में पूंजी का भाग देकर ही निकाल सकते हैं। तो चार में भाग दूंगा, देखिए पूंजी का अनुपात है दो, पांच में भाग दूंगा कितने का, तीन का, और छह में भाग दूंगा कितने का भाई, चार का, ठीक है। अब देखिए जो संख्याएं कट रही हैं उसको काट लीजिए, बाकी को अनुपात बना दीजिए। तो अनुपातों के रूप में लेंगे तो ये संख्याएं हो गई भाई। प्रत्येक संख्या को अगर मैं नीचे वाले संख्याओं के लैसपे से गुणा कर दूं तो सरल अनुपात बन जाएगा। तो लैसपे से गुणा करेंगे तो दो, तीन और चार का लैसपे कितना बनता है भाई, बारह। प्रत्येक संख्या को बारह से गुणा कर दूं मैं तो देखिए नया अनुपात बन जाएगा कितना भाई, दो से इसको कैंसिल करेंगे तो चौबीस, ठीक है, तीन से कैंसिल करेंगे बारह को चार बार, चार को पांच से गुणा करेंगे तो कितना बन जाएगा बीस, चार को कैंसिल करेंगे बारह तीन बार और तीन को गुणा करेंगे छह से तो कितना हो जाएगा अट्ठारह, ठीक है। अब ये संख्याएं आगे और कट रही हैं तो नया अनुपात बन जाएगा बारह अनुपात दस अनुपात नौ, ठीक है। तो बारह अनुपात दस अनुपात नौ कौन सी संख्या में है भाई, ऑप्शन नंबर डी के अंदर। तो लगाया गया समय जो है वो बारह अनुपात दस अनुपात नौ है, ठीक है। यानी कि दो रेशियो पूंजी तो बारह अनुपात के लिए लगाई गई, तीन रेशियो पूंजी दस अनुपात के लिए, चार रेशियो पूंजी नौ अनुपात के लिए लगाई गई, जिसकी वजह से अपने को मिलने वाला लाभ है वो कितना मिल रहा है, चार अनुपात पांच अनुपात छह के रूप में मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन और करते हैं। ए, बी तथा सी अपनी पूंजी निवेश कर एक व्यवसाय आरंभ करते हैं। उनके द्वारा निवेश की अवधि दो अनुपात तीन अनुपात चार किस अनुपात में है। यहां देखिए समय दिया गया है, प्रारंभिक पूंजी का मुझे नहीं पता है कितनी है, लेकिन लाभ दे रखा है चार अनुपात तीन अनुपात दो के अनुपात में है, तो उनकी पूंजी का अनुपात कैसे निकालेंगे। तीन लोग हैं ए, बी और सी, उनका समय का अनुपात दे रखा है कितना है भाई, दो अनुपात तीन अनुपात चार, ठीक है। लाभ का अनुपात दे रखा है वो कितना है, चार अनुपात तीन अनुपात दो, ठीक है। अब मुझे चाहिए प्रारंभिक पूंजी का अनुपात जो उसने लगाई थी, ठीक है। तो ए ने तो कितनी पूंजी लगाई कैसे पता लगेगा, उसके लाभ में अगर मैं समय का भाग दे दूं तो लाभ में मैं भाग दूंगा चार में भाग दूंगा दो का, तीन में भाग दूंगा कितने का, तीन का, और भाग दूंगा दो में कितने का भाई, चार का। जो कैंसिल हो रहा है कैंसिल कर दीजिए, दो से चार को कैंसिल करेंगे तो नया अनुपात बन जाएगा, देखिए कितना, दो अनुपात एक अनुपात एक बटे दो। नीचे वाले दो को खत्म करना है तो सभी संख्याओं को दो से गुणा कर दूं तो ये तो संख्या बन जाएगी चार, ये संख्या बन जाएगी दो और ये संख्या बन जाएगी एक। ठीक है, तो लगाई गई पूंजी का अनुपात है चार अनुपात दो अनुपात एक। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उनकी लगाई गई पूंजी का अनुपात चार अनुपात दो अनुपात एक होगा। तो देखिए कैसा लगा आज का सेशन। आशा करता हूं कि जो भी बातें मैंने बोली आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आई होंगी। अगर सेशन पसंद आया हो तो कृपया ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Best of luck. NVS academy पर बने रहने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद।